हारून शाहिद अपने कमरे में बेड पे बैठा था। वो गैर आरामदेह सा लगता था। एक टांग को इज़्तिराबी कैफियत में हिला रहा था। उसका दिल चाह रहा था कमरे की एक ही चीज़ को उठा उठा कर दीवार में दे मारे। वो बार बार चेहरे पे हाथ फेर कर खुद को पुरसुकून करता था। वो गहरे गहरे सांस ले रहा था। उसकी आंखें बार बार भर जाती, जिनको वो बेदर्दी से रगड़ता जाता था। उसकी नज़र ड्रेसिंग टेबल पे पड़ती तो उसको लगता जैसे ये ड्रेसिंग पे पड़ी सारी चीज़ें उसको कह रही हूँ। आओ हारून शाहिद, आओ, फेंको हमें ज़मीन पे, किरची किरची कर दो, हमें तोड़ दो, सब बर्बाद कर दो, सब कुछ जुल्म हुआ है तुम्हारे साथ, आओ हमारे साथ जुल्म करो, निकालो अपने अंदर की आग। वो जब उनसे नज़र हटाता तो कमरे की दीवार पे लगा बुक शेल्फ उस पर हंसता था। वो भी कहता था, क्या हुआ हारून, हार गए तुम? उठो, हम पे गुस्सा उतारो, हमसे गम हल्का करो, हमें नज़र आतिश करो। उठो हारून, फेंको हमें, तुम हारे हुए इंसान हो, तुम कभी कुछ नहीं कर सकते हारून, हम तुम्हारा गम हल्का करने का वाहिद सहारा हैं, हम तुम्हारे साथी हैं, आओ हमें नीचे फेंको, हमें फाड़ दो। वो बार बार अपने चेहरे पे दोनों हाथों से हल्के हल्के थप्पड़ मारता। कंट्रोल हारून, कंट्रोल, तुम बहादुर हो, तुम अपनी सुपर पावर हो, तुम सर्वाइवर हो, कंट्रोल, किसी चीज़ को नहीं तोड़ोगे तुम, कुछ गलत नहीं करोगे तुम। Calm down Haroon, calm down, easy हो जाओ, बिल्कुल ईजी। वो बार बार खुद को तसल्ली देता, दिलासा देता, अपने आंसू रगड़ता, खुद को पास रखे हुए था। उसका सीना जल रहा था। वो बार बार अपने सीने को मसलता था, हथेली के मुक्के बना बना कर सीने पे मारे जाता। वो जब से घर आया था उसकी यही हालत थी। थोड़ी देर बाद उसने इंटरकॉम उठाया था और अपने मुलाजिम को कमरे में बुला लिया था। मुलाजिम दौड़ता हुआ आया था। आबिद, घर में कोई कलर्स रखे हैं तो ले आओ। वो उसकी तरफ देखे बगैर बोला था। सर, घर पे तो कोई कलर्स नहीं है, मैं मार्केट से ले आता हूँ। अभी वो ताबेदारी से बोला था। नहीं, इतना वक्त नहीं है मेरे पास, मुझे दो मिनट के अंदर रंग चाहिए, कुछ भी करो, दो मिनट से अगर तीसरा मिनट हो गया तो मैं आज तुम्हें मार दूंगा। वो गुर्राया था। सर, मेरा क्या कसूर है, रंग तो आप ही को पसंद नहीं थे ना। वो अठारह साल लड़का रो देने को था। हारून ने गुस्सा ज़ब्त कर लिया और यहाँ से वहाँ चक्कर लगाने लगा। अचानक हारून के जहन में कुछ क्लिक हुआ था। वो पूरे का पूरा आबिद की तरफ मुड़ा था। तुम तुम ऐसा करो, जाओ टूथपेस्ट लेकर आओ मामा के कमरे से, अपने कमरे से और गार्ड्स के कमरों से, सबके टूथपेस्ट ला कर दो मुझे पाँच मिनट के अंदर अंदर। वो तेज़ तेज़ बोल रहा था। आबिद भागता हुआ गया था और जब पाँच मिनट के बाद उसकी वापसी हुई तो उसके हाथ में मुख्तलिफ़ किस्म के टूथपेस्ट थे। हारून ने जल्दी से सब उसके हाथ से ले लिए थे। वो एज़ल और कैनवस पहले ही सेट कर चुका था। ये दो चीज़ें उसको हाले ने गिफ्ट की थीं। अगर कोई और उसको पेंटिंग से मुतल्लिक कोई चीज़ देता तो वो उसको फेंकने में एक मिनट न लगाता, लेकिन ये हाले का तोहफ़ा था।
उसने सारे टूथपेस्ट एक प्लेट में ज़रा ज़रा करके सजाए थे। उसके पास पेंटिंग ब्रश तक नहीं थे। उससे उंगलियों के पोरों पे ज़रा सा पेस्ट उठाया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उससे ज़ेर लब पड़ा था और फिर कांपते हाथों से एक स्ट्रोक लगाया था। वो रंग नीला था। उसकी आंखों ने रंग पहचान लिया था। उससे नम आंखों से एक और स्ट्रोक लगाया था। ये रंग सब्ज़ था। अगला रंग सफ़ेद था। उससे अगला रंग नीला था। अगला स्ट्रोक मल्टी कलर था। हर रंग अपनी जगह पे आ गया था। हर रंग तरतीब पे था। हारून शाहिद की नम आंखें चमकने लगी थीं, खुशी से, तशक्कुर से। वो उस एसल और कैनवस को उसी तरह छोड़े, रंगों वाले हाथों को बगैर धोए अपनी जगह अपने कमरे के फर्श पे सजदा सैर हो चुका था। वो खुश था, बे इंतहा खुश। वो रो रहा था, बिलख बिलख कर, फूट फूट कर। अगर उससे हाले ले ली गई थी तो उसको रंग वापस मिल गए थे। उसको अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी मिल गई थी, सबसे महबूब शौक़ वापस मिल गया था। उससे अगर हाले सुल्तान ले ली गई थी तो उसको हारून शाहिद थमा दिया गया था। उससे अपना टैलेंट पा लिया था, उससे खुद को पा लिया था। खुद को पा लेना सबसे बड़ी नेमत होती है। अब उसको किसी और मोहब्बत के पीछे भागने की ज़रूरत नहीं थी। उसको एक मोहब्बत के मुकाबले में उससे ज़रा कम सही, लेकिन एक ऐसी मोहब्बत दी गई थी जो उसको हील कर सकती थी, जो हारून शाहिद का गम हल्का कर सकती थी, जो उसके जलते दिल पे ठंडी फुहार बनकर उसका दिल ठंडा कर सकती थी। थोड़ी देर बाद वो उठा था और एक के बाद एक स्ट्रोक लगाना शुरू कर दिया था। उसके हाथ महारत से चल रहे थे। उसकी उंगलियां जैसे इस काम की आदी थीं। उसका जहन इस काम को कभी भूला ही नहीं था। ये उसका वाहिद हुनर था, ये उसका महबूब शौक़ था, ये काम उसका पहला इश्क था। रात का ना जाने कौन सा पहर था जब उसने पेंटिंग को आखिरी टच दिया था। उसके कमरे की सारी बत्तियां रोशन थीं। उनकी रोशनी पेंट किए हुए उस चेहरे पे पड़ी रही थी। वो वही चेहरा था जो मोहब्बत के काबिल था, जो कदर के काबिल था, जो बेमोल नहीं था, जिसका दुनिया भर की खुशी पे हक था, जिसका उदास रहने पे भी हक था, जिसका हक था कि उसको माना जाए, उसको संवारा जाए, उसका ख्याल रखा जाए। वो चेहरा किसका था भला? वो हारून शाहिद का चेहरा था, मुस्कुराता हुआ पुरसुकून चेहरा। वो अपने घर के बाहर गली में खड़ा था। स्ट्रीट पोल्स की रोशनी उसके चेहरे पे पड़ रही थी। उसकी आंखें सुर्ख थीं। फ़ोन कान से लगा रखा था। फ़ोन के स्पीकर से नफीसा हयात की आवाज़ आती थी। आपको आना चाहिए था अम्मा, वो आपके दोस्त थे। आप दोनों ने एक बहुत अच्छा वक्त गुजारा था साथ। आज तो आ जाती। वो दुख से कह रहा था।
बेटे, मैं इस्लामाबाद में हूँ। सारी फ़्लाइट्स कैंसिल हो गई आज की। मैं गाड़ी में इतना लंबा सफ़र नहीं कर सकती थी। मेरी मजबूरी समझो। उमर ने कोई जवाब नहीं दिया। वो बस नज़रें झुकाए अपने जॉगर्स को देखता रहा। उमर, बेटे, हिम्मत करो। तुम अब अकेले नहीं हो। तुम पे ज़िम्मेदारी है। हाले हयात की ज़िम्मेदारी, हसन सुल्तान की ज़िम्मेदारी। तुम मेरे बेटे हो उमर। इस तरह तो हिम्मत नहीं हारा करते थे। उनका लहजा उदास था।
अम्मा, मैं बहुत अकेला हो गया हूँ। ये शहर, ये सारा शहर मुझे खाने को आता है। मैं भरे जहाँ में खुद को तन्हा महसूस कर रहा हूँ। मुझे अब तक इस बात का यकीन नहीं आ रहा कि कि वो मुझे छोड़कर जा सकते हैं। मेरा दिल ज़ख्मी हो गया है।
यही होता है जब कोई बहुत करीबी छोड़कर चला जाए तो यही होता है उमर। दस साल पहले मैंने भी यही महसूस किया था, लेकिन वक्त सबसे बड़ा मरहम है, ये हील कर देगा। वो अब भी खामोश रहा था। नफीसा ने बात पलट दी थी। तुमने कुछ पता किया हाले के साथ ये सब किसने किया है?
कैसे पता करूँ अम्मा? सुबह उठते ही ये सब कुछ हो गया। ज़रा सी देर गुजरी नहीं थी कि जज साहब ने भी मुझे छोड़ दिया। पाँच मिनट भी मुझे ये सोचने को नहीं मिले कि हाले मेरी गाड़ी में आई कैसे। मैं इस सबको फ़िक्स करना चाहता हूँ, लेकिन मेरे पास ज़रा सा भी वक्त नहीं है। मेरे दिल में जैसे आग सी लगी है।
हाले से बात करो, उससे पूछो, कोई हिंट, कोई इशारा, कुछ तो होगा जो उसे मालूम होगा, जो उसने नोट किया होगा। उमर ने तलही से अच्छा झटका था।
उनको लगता है ये सब मैंने किया है। उनको लगता है अपने सबसे कीमती रिश्ते को मैं अपने हाथों से मार चुका हूँ। अम्मा वो हर बात का इल्ज़ाम मुझे देती हैं और मैं सुन लेता हूँ। इसलिए नहीं क्योंकि वो मेराज सुल्तान की बेटी हैं, इसलिए क्योंकि उनका दिल हल्का करना चाहता हूँ। इस वक्त उनसे ज़्यादा अज़ियत में मैं हूँ, लेकिन मेरे पास कोई ऐसा नहीं है जिसको इल्ज़ाम देकर मैं बरी हो जाऊँ। सबसे ज़्यादा गिल्ट में मैं हूँ। अगर मैं हाले की ज़िद ना मानता तो ये सब ना होता। अगर एक रात मैं ना सोता तो कौन सी क़यामत आ जाती। अगर उस एक रात में अपना फ़ोन ऑफ़ नहीं करता तो ये सब ना होता। मैं उस रात खुदगर्ज ना होता तो आज जज साहब ज़िंदा होते।
उसका गिल्ट एक बार फिर उद आया था। लेकिन तुम कुछ तो जानते होगे उमर, कोई इंसान, कोई धमकी, आखिर किसने कत्ल किया मेराज को? वो अभी मुतफ़क्किर थी। उमर करंट खाकर सीधा हुआ था।
कत्ल? आपने कत्ल कहा? आप ऐसा कैसे कह सकती हैं अम्मा?
वो बेकरारी से पूछने लगा। नफीसा मुतअज्जिब हुई थी।
तो क्या तुम्हें ये कुदरती मौत लगती है उमर?
Are you kidding me? उनको दूसरा हार्ट अटैक आया ही क्यों? वो अपनी बेटी को उसके हवाले कर चुके थे जिस पे वो आंखें बंद करके एतबार करते थे। और अब प्लीज़ ये मत कहना कि बदनामी का खौफ उनकी जान ले गया। He was not that type. वो इस किस्म के आदमी नहीं थे। अगर ऐसा होता तो कल रात ही मर जाते। ज़िल्लत ऑन द स्पॉट जान लेती है।
अगर उसको दस मिनट के लिए झेल गए तो सारी ज़िंदगी भी झेल सकते हैं। तो अब तुम उमर हयात, तुम मुझे ये बताओ कि मेराज सुल्तान की जान किसने ली? उनकी आंखें बंद थीं, वो फैंटेसी वर्ल्ड में थी। वो ये बातें उमर हयात से नहीं कर रही थीं, वो ये बातें कोर्ट में खड़े होकर वहाँ बैठे जज, वकला और वहाँ बैठे लोगों से कर रही थीं। उमर शलसा उनको सुने गया।
आप श्योर हैं अम्मा?
वो बदखत बोल पाया। If Nafisa says it's a murder then it's a murder. ये बात मैं नहीं कहती, ये बात मेरे हर केस का हर जज कहता था। मैंने एक उम्र खर्च की है इन कामों में, ऐसे हज़ार कत्ल मैं साबित कर चुकी हूँ। वो सुकून से बोल रही थी।
मैं थोड़ी देर पहले अस्पताल इसीलिए गया था अम्मा, लेकिन मुझे लगा था ये सब मेरे दिमाग का फतूर है। मुझे लगा कि मेरी जॉब ने मुझे हर किसी पे शक करना सिखा दिया है, लेकिन नहीं, मैं सही था अम्मा। मेरे अंदाजे, मेरे दिल की गवाही दुरुस्त थी।
वो पुरजोश हो गया था।
अब आप देखिएगा अम्मा, जिसने भी ये किया है मैं उसका क्या करता हूँ।
उसकी आंखों से शरारे फूट रहे थे। हाले से नरमी से पेश आना उमर, उसका गम बहुत बड़ा है। वो थोड़ी देर बाद बोली थी। उमर गर्दन ऊंची किए आसमान को देखने लगा।
वो वाहिद औरत है जिससे मैं चाह कर भी सख्ती नहीं कर सकता। मैं खुद को उसके सामने बेबस महसूस करता हूँ अम्मा। वो जादू करती है, वो मुझे हिप्नोटाइज़ कर देती है।
वो आसमान को देखता आंखें बंद किए कहे गया, वो इस वक्त कहाँ है?
मेरे घर में है।
लेकिन क्यों? वो तुम्हारे साथ आ कैसे गई? उमर के होंठों पर ससाया मुस्कुराहट आई थी।
वो अपने गिल से जान छुड़वाना चाहती हैं। आखिरी बार जज साहब ने उनको मेरे साथ जाने का कहा था, वो नहीं आ सकी और अब वो यहाँ बस अपने बाप की आखिरी ख्वाहिश पूरी करने आई हैं। वो सुबह होते ही चली जाएंगी और मैं उनको रोक नहीं पाऊँगा।
तुम कौन हो? नफीसा ने अजीब से लहजे में सवाल किया था। उमर चौंक उठा था। वो जानता था नफीसा उससे उसका नाम, ज़ात या पेशा नहीं पूछ रही, वो उससे आगे की बात कर रही हैं।
मैं समझा नहीं।
वो सीधा हो गया था। मैं जानती हूँ तुमने सुबह से लेकर अब तक मुझे सब पता होता है, एक बार भी नहीं कहा होगा। और मैं ये भी मान नहीं सकती कि तुम अपने ख़ानदान के एक आदमी को अस्पताल में अकेला छोड़कर आए हो। तुम याद करो उमर, तुमने किसी वफादार को वहाँ छोड़ा होगा। कोई तो ऐसा होगा जो झूठ ना बोले, जो चाह कर भी झूठ ना बोल सके। क्या तुमने ऐसा कोई कोई भी इस अस्पताल में नहीं छोड़ा? और अगर नहीं छोड़ा तो ये वो उमर नहीं है जो मेरा बेटा था, जिसको मैंने पाला, जिसकी तरबियत मैंने की, जिस उमर को मेराज सुल्तान ने गुर सिखाए, जिसको मेराज ने दुनिया दिखाई। उस उमर को सब पता होता था, वो सब कुछ कर सकता था। तुम उस मोहल्ले में नहीं खड़े हो उमर, उस फेज से निकल आओ। तुम उससे काफ़ी आगे निकल आए हो। अपने दिल से, अपने दिमाग से वो सोचें निकाल दो जो तुम्हें कमज़ोर कर रही हैं। हाले को ताकत बनाओ, कमज़ोरी नहीं।
वो ऐसी लड़की नहीं है जिसको कमज़ोरी बनाया जाए। वो हाल सुल्तान है बेटे, वो मेराज सुल्तान की बेटी है। तुम उसका मत सोचो वो क्या करेगी, कहाँ जाएगी। तुम ये सोचो उमर क्या करेगा, हाले को कहाँ लेकर जाएगा। तुम ये मत सोचो कि हाले सुबह क्या करेगी, तुम ये सोचो कि उमर हयात सुबह तक क्या कुछ कर सकता है। तुम फोकस लूज़ मत करो बेटे, किल को नोच कर फेंको और अपने कदमों पे खड़े हो जाओ। अभी बारह बजने में दस मिनट हैं और सुबह होने में छः घंटे बाकी हैं। तुम छः घंटों में क्या कर सकते हो उमर, ये तुम्हें पता होना चाहिए। उमर जैसे एक ख्वाब से जागा था। इस सीरियस हालात में भी उसके लब मुस्कुराहट में ढले थे, एक ज़ख्मी मुस्कुराहट।
मैं समझ गया हूँ अम्मा, मैं जानता हूँ अब क्या करना है। मुझे चीज़ें वहीं से फ़िक्स करनी है जहाँ से ख़राब हुई थी। मुझे पता लग गया है हाले को कैसे रोकना है। मैं जानता हूँ वहाँ मेरे बाद कौन आया होगा।
तुम्हें कैसे पता? फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ आई थी।
मुझे सब पता होता है।
वो एक एक लफ्ज़ को तोड़कर अदा करता कॉल काट चुका था। वो अपनी जोन में वापस आ गया था। रात हर गुजरते पल के साथ गहरी होती जा रही थी। हाले उमर के साथ उसके घर आ गई थी। सारा रास्ता उन दोनों की कोई बात नहीं हुई थी। उमर खामोश था, गमज़दा था। हाले अब तक शौक थी। मेराज सुल्तान जा चुके थे। उसका बाप अब इस दुनिया में नहीं है। उसका दिल और दिमाग इस हकीकत को तस्लीम करने से इनकारी था। वो उमर के घर के एक कमरे में बेड की पायनाती से टेक लगाए ठंडे फर्श पर बैठी थी। जब उमर हाथ में एक ट्रे लिए उसके पास आया। ट्रे में एक भाप उड़ाता चाय का मग और सैंडविच रखा था। हाले के करीब ट्रे रखकर वो खड़ा हो गया था। हाले ने उसको नहीं देखा था।
ये खा लीजिए, इसके बाद मैंने डॉक्टर को बुलाया है, आपका चेकअप ज़रूरी है।
वो सपाट अंदाज से बोल रहा था। हाले ने अब भी उसकी तरफ नहीं देखा था। उसे खामोशी से चाय का मग उठा लिया था। उमर उसको देखे गया और फिर यकदम हाले ने खुलता हुआ चाय का मग उमर के पैरों पे उछाल दिया था। दोनों पैरों पे चाय गिरी थी। उमर के लबों से हल्की सी सी की आवाज़ निकली थी। उसने तकलीफ़ से आंखें मीच ली थी, लेकिन अपनी जगह से हिला भी नहीं था। मैं जब जब तुम्हें देखती हूँ ना उमर, मेरी तकलीफ़ नए सिरे से शुरू हो जाती है। वो दीवार को देखते हुए बोल रही थी। जब जब तुम्हें देखती हूँ दिल चाहता है, दिल चाहता है तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करके कुत्तों के आगे डाल दूँ, तुम्हारा सर काट कर चौराहे पे लटका दूँ, तुम्हें इतनी गोलियां मारूं कि तुम्हारा जिस्म छलनी हो जाए। लेकिन मैं मैं बस ना करूं। दिल करता है तुम्हें जहर दे दूं और फिर तुम्हें तड़पता देखूं। जी चाहता है तुम्हारा गला अपने हाथों से दबा दूं। तुम कैसे इंसान हो उमर, तुमने एक दिन में सब बर्बाद कर दिया, सब खा गए तुम।
मैंने तुम जैसा आसेब नहीं देखा, तुम जैसा मनहूस इंसान नहीं देखा कभी। तुम मेरी इज्जत खा गए, मेरा ख़ानदान बर्बाद कर दिया, मेरे बाप को मार दिया तुमने। मैंने तुम्हें खून दिया था उमर, तुमने उसकी लाज भी नहीं रखी। अगर उस रात मैंने किसी कुत्ते की जान भी बचाई होती तो वो भी तुमसे ज़्यादा वफादार होता। तुमने मेरे साथ इतना बुरा किया, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? तुम्हारी वजह से मैं आखिरी दफ़ा अपने बाप के गले नहीं लग सकी। ये गिल्ट मेरे दिल में पर्ची की तरह खुब गया है। तुम एक दिन में मेरी सारी दुनिया खा गए। मैं क्या करूँ उमर, कहाँ जाऊँ? भरे मजमे में सफाई देकर भी खुद को बेगुनाह ना साबित कर पाना कितनी अजियत है। तुम्हें क्या पता, ज़रा देर को नज़रों से ओझल होने और वापसी पे किसी अपने की लाश देखना कैसी अजियत है। तुम क्या जानो, मैं अगर तुम्हें मार भी दूँ तो मैं अपना बाप वापस नहीं ला सकती। उसने बाजू आंखों पे रख लिया था। उमर उसके पास आकर बैठ गया था। पैरों में इतनी जलन हो रही थी कि खुदा की पनाह।
मैं समझता हूँ भरे मजमे में अपनी सफाई देना कैसा होता है।
उसकी आंखों के सामने कई साल पहले का मंजर घूमा था। मोहल्ले के लोगों के दरमियान खड़ा चीख चीख कर अपनी सफाई देता उमर हयात।
मैं महसूस कर सकता हूँ ज़रा सी देर पहले किसी अपने को ज़िंदा सलामत देखना और कुछ देर बाद उसकी लाश देखना कैसा होता है।
उसकी आंखों के सामने अब डॉक्टर खड़ा था।
देखें, हमने अपनी पूरी कोशिश की, लेकिन हम उनको नहीं बचा सके। मैं सब समझता हूँ, सब महसूस कर सकता हूँ हाले, लेकिन मैं आपकी तरह किसी को इल्ज़ाम नहीं दे सकता। आप बड़ी खुशकिस्मत हैं, आपके पास इल्ज़ाम देने को उमर हयात है। कोई उमर हयात से पूछे वो कहाँ जाए, वो किसको इल्ज़ाम दे, उसका दुख कौन सुने। मैं आपको अपनी सफाई में क्या कहूँ, मेरे अल्फाज की कोई हैसियत नहीं आपकी नज़र में, मेरी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। आप मुझ पर एतबार नहीं करती, मुझे आपका एतबार कमाना होगा और मैं तभी कुछ कहूँगा। अब उमर हयात आपसे तब बात करेगा जब उसकी बात की वक़्त होगी, जब उसकी क्रेडिबिलिटी होगी। आपका गम अब तक शौक से निकल कर गिल्ट के मरहले में है, मेरा गम अब सब मराहिल से निकल कर इंतकाम के मरहले में है। मैं आपसे वादा करता हूँ हाले, जिसने भी आपको तकलीफ़ दी है मैं उन सबको चौक पे खड़ा करके दरे मारूंगा। मैं एक एक की रूह तक को ऐसी अजियत दूंगा कि आइंदा किसी को उसके ख़ानदान से जुदा करने का सोच कर भी उनकी रूह कांप जाएगी।
उसका लहजा सर्द था, बर्फ़ जैसा। हाली ने कोई जवाब नहीं दिया था। उमर उठ खड़ा हुआ था। वो उसके गिल्ट का कुछ नहीं कर सकता था। उसे इंतज़ार करना था, उसके गिल्ट के दुख में बदलने का इंतज़ार। वो चला गया था। पीछे पछतावों के नाग थे जो ज़रा ज़रा देर बाद डसते थे। काश मैं बाबा के गले लग जाती, काश मैं उनसे नाराज़ ना होती, या फिर उनको छोड़कर जाती ही ना।
काश हम सब के पास कोई टाइम मशीन होती जिसके ज़रिए हम अपनी गलती को सुधार सकते। कुछ काश हमेशा काश ही रह जाते हैं। आज की रात ऐसी स्याह और तारीक थी जैसे किसी जंगल की रात, ऐसी खामोश थी जैसी कब्रों में होती है। लेकिन ये रात सुल्तान मंजिल के कमरे के लिए बहुत मुख्तलिफ थी। यहाँ किसी की सारी ज़िंदगी की दुआएं पूरी हुई थीं, किसी की कुर्बानियों का बदला दिया गया था। ये मेहरमा और सफ़ीर का कमरा था। वो सफ़ीर के कमरे में बेड पे बैठी उंगलियां चटक रही थी। हाले को उमर के साथ गए काफ़ी देर हो चुकी थी। वो तब से लेकर अब तक सफ़ीर के इंतज़ार में बैठी थी। उसी वक्त कमरे का लॉक बाहर से खुलने की आवाज़ आई। सफ़ीर बिखरी हुई हालत में अंदर दाखिल हुआ। उसके स्याह कुर्ते पे जा बजा सिलवटें थीं। भूरे बाल बिखरे हुए थे, भरी हुई शेव और हाथ में एक शीशे की बोतल। महर को देखकर उससे बोतल वाला हाथ पीछे किया था और सर झुकाए महर के करीब से गुजरता अपने बेड पर आकर बैठ गया था। आज महर को उसके परफ्यूम की खुशबू भी नहीं महसूस हुई थी। सफ़ीर कभी भी बगैर परफ्यूम के सोता तक नहीं था। उसे खुशबू से इश्क था। काफ़ी देर की खामोशी के बाद सफ़ीर ने बोलना शुरू किया था।
I am sorry मेहर, मैं तुम्हारे लिए वो सब कुछ नहीं कर सका जो तुम डिज़र्व करती थी। उस दिन मेरी इज़्ज़त की खातिर तुमने जो कुछ किया वो प्राइसलेस था।
उसकी पुश्त को देखता बोल रहा था। मेहर ने रुख मोड़कर उसको देखा था। इट्स ओके सफ़ीर, मैं आपको समझ सकती हूँ, वो नरमी से बोली थी।
तुम फ़िक्र मत करो मेहर, मैं बहुत जल्द तुम्हें इस रिश्ते से आज़ाद कर दूँगा। तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है एक अनचाहे रिश्ते से बंधे रहने की। बस एक बार हालात नॉर्मल हो जाने दो।
मेहर का दिल जैसे किसी ने चीर कर रख दिया हो। वो उठ खड़ी हुई थी। क्या मैंने आज़ादी मांगी? वो चबा चबा कर बोली थी। सफ़ीर ने हैरत से उसको देखा था। आपको क्या लगता है जब आपका दिल करेगा आप मुझसे शादी कर लेंगे और जब आपका दिल चाहेगा आप मुझे छोड़ देंगे? सफ़ीर, मेहरमा को कोई मजबूर नहीं कर सकता। मैंने अपनी मर्ज़ी से आपसे निकाह किया है, क्योंकि वो बोलते बोलते रुक गई थी, क्योंकि मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ। बिलाखिर उससे एतराफ़ कर दिया था। सफ़ीर होनकों की तरह उसको देखे गया। ये कैद मेरे लिए मन चाही है, ये रिश्ता मेरे लिए आब हयात है, आप मेरे लिए इश्क हैं। आज या कल से नहीं, तब से जब से मुझे मोहब्बत का मतलब भी नहीं पता था। और अब जब मेरी सारी दुआएं पूरी हुई हैं तब आप मुझसे कह रहे हैं कि आप मुझे छोड़ देंगे। आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? वो गम और गुस्से के मिले जुले तासुरात लिए बोल रही थी। सफ़ीर गहरी सांस भरता उठा था।
मेहर, मैं अब तक एक धोखे से बाहर नहीं आया और एक सदमे से भी। हाले का धोखा और बड़े पापा की मौत, मैं इन दोनों चीज़ों में स्टक होकर रह गया हूँ। तुम्हारे ये सारे अल्फाज मेरे लिए किसी डायलॉग से ज़्यादा की हैसियत नहीं रखते। तुम्हारे लिए बेहतर है कि मुझे छोड़ दो, और अगर नहीं छोड़ सकती तो फिर तुम्हें एक बटे हुए हर मर्द के साथ रहना होगा एक ऐसा मर्द जो आप कभी एतबार नहीं कर सकेगा और मुझसे कोई उम्मीद मत रखना, ये तुम्हारे लिए बेहतर होगा। अगर तुम्हें तलाक चाहिए तो जिस दिन कहोगी दे दूँगा, लेकिन मैं कम अज़ कम उस लड़की पर एतबार नहीं कर सकता जिसकी बहन मेरी इज़्ज़त और रेपुटेशन को खाक में मिलाकर घर से भाग गई हो। मेरे लिए तुम दोनों एक जैसी हो, खुदगर्ज।
वो मेहर के बिल्कुल करीब खड़ा बोल रहा था। उसकी आंखें सर्द थीं। लेकिन इस सब में मेरा क्या कसूर है? आप मुझे किस गुनाह की सज़ा दे रहे हैं? क्या हाले के भाग जाने में मेरा हाथ था या मैं उसे किसी अमल में शामिल रही हूँ? वो गुलाबी होती आंखों के साथ कह रही थी। सफ़ीर उसकी बात का जवाब दिए बगैर अपनी जगह पे वापस गया था। बेड की साइड टेबल खोलकर बोतल बाहर निकाली। अब उसके अंदाज में कोई झिझक नहीं थी, कोई खौफ नहीं था। कुछ देर कबल वो इस बोतल को एक कज़न और बीवी से छुपा रहा था। अब उसके सामने वो लड़की थी जो गोटे गोटे उसके इश्क में डूबी थी। उसके सामने कौन सी झिझक, कैसी हया। मर्द उस औरत के सामने सबसे ज़्यादा निडर होता है जो उससे मोहब्बत करती हो, क्योंकि वो उसे टोकती नहीं, सही गलत से, अच्छे बुरे से, क्योंकि वो डरती है अपने महबूब की नाराज़गी से। सफ़ीर जानता था मेहर भी कुछ नहीं कहेगी, सो बोतल उठाए कमरे से मलहका स्टडी की तरफ बढ़ गया।
आज की रात इस हराम मशरूब के नाम।
पीछे मेहर थी और उसके लातादाद दुख, वो मिलकर भी उसको ना मिल सका। मिलकर ना मिलने की अजियत बहुत बड़ी होती है। उमर अपने बंगले के सर्वेंट क्वार्टर में बैठा था। ये उस्मान का कमरा था जिसमें एक तरफ गद्दा रखा था, उससे ज़रा फासले पे एक पानी वाला कूलर और एक कोने में कपड़ों का एक ट्रंक। यही उस कमरे की कुल मता थी, लेकिन इस वक्त यहाँ एक चीज़ का इजाफा था, लकड़ी की कुर्सी, वही कुर्सी जिस पे उमर बैठा था। उस्मान उसके सामने खड़ा था।
उस्मान, कल घर से निकलने के बाद तुम कहाँ कहाँ गए?
वो तुंदही से पूछ रहा था।
सर, मैं तो बस सुपरमार्केट गया था, वहाँ से सामान लिया और वापस आ गया। मुझे कुछ नहीं पता बीबी साहिबा कब और कैसे गाड़ी में आ गई। मैं तो कहीं और रुका भी नहीं था। सर, मुझे माफ़ कर दें।
वो शर्मिंदा था।
उस्मान, तुम मुझे पागल बना रहे हो। सामान लेकर घर से निकलते हो और वापसी पे गाड़ी में एक लड़की आती है। मेरा दिमाग अब मज़ीद मत घुमाओ और साफ साफ बताओ, वो लड़की गाड़ी में कैसे आई? तुम रास्ते में कहाँ रुके, किससे बात की, कितनी देर बात की और क्या बात की? तुम्हें वज़न में तब्दीली भी महसूस नहीं हुई? सर, मैं कसम खाकर कहता हूँ, मैं सुपर मार्केट गया था। गाड़ी वहाँ की पार्किंग एरिया में खड़ी करके मैं सामान लाया और उसके बाद मैं घर आ गया। खुदा की कसम सर, मैं सच कह रहा हूँ, यकीन करें। तुम सुपर मार्केट जाने तक कहीं नहीं रुके, राइट? मतलब जो कुछ भी हुआ पार्किंग एरिया में हुआ।
उस्मान ने फ़ौरन इस बात में सर हिलाया था।
ओके, तो जब तुम गाड़ी पार्क करके मार्केट गए तब क्या हुआ?
एक एक सेकंड की तफसील दो मुझे, और अगर एक भी बात झूठी निकली तो मैं आज तुम्हें ज़िंदा गाड़ दूंगा।
वो उसको उंगली से वार्न करता कह रहा था।
सर, मैं सब सच ही बताता हूँ। मैं गाड़ी लॉक करके मार्केट गया और फिर मैंने एक सेक्शन से सारा ड्राई फ्रूट ख़रीदा।
उमर गौर से उसकी बात सुन रहा था।
उसके बाद मैं दूसरे सेक्शन गया, वहाँ से मैंने आपके सुबह के नाश्ते के लिए सामान ख़रीदे और फिर मैं तीसरे सेक्शन गया, वहाँ मीट फ्रोज़न आइटम थे और एक मिनट, एक मिनट।
वो अभी आगे कुछ बोलता कि उमर ने उसको टोका था।
तुम फ्रोज़न आइटम के सेक्शन में क्यों गए? मैंने कभी अपने घर में बाहर का लाया गोश्त नहीं बनने दिया। मैं वही मीट बनवाता हूँ जिसको मैं खुद अपने सामने बनवा कर लाता हूँ और ख़ुद पकाता हूँ, और ये बात तुम अच्छे से जानते हो।
वो कुर्सी से उठ खड़ा हुआ था।
तो अब उस्मान साहब, तुम मुझे ये बताओ कि तुम फ्रोज़न आइटम सेक्शन क्यों गए?
वो आंखों में तपिश लिए एक एक लफ्ज़ पे ज़ोर देकर बोला था। उस्मान गड़बड़ा गया था, उससे बेख्तियार थूक निकला था।
वो सर, दरअसल मैं आपको बताने ही वाला था। असल में उस्मान, मैं इस वक्त तुम्हारी किसी बकवास सुनने के मूड में नहीं हूँ। जल्दी बोलो, तुम वहाँ क्यों गए?
उमर जैसे झल्ला गया था। उस्मान फ़ौरन संभल गया था।
सॉरी सर, असल में एक लड़का आया था मेरे पास, उसकी नई नई शादी हुई थी सर, उसको ग्रोसरी का पता नहीं था। मैं बस उसको गाइड करने के लिए उसके साथ गया था, लेकिन वो बहुत शरीफ था, बहुत अच्छा लड़का था। मैंने जैसे ही उसको सारे सामान लेकर दिए, उसने शुक्रिया अदा किया और चला गया। वो बहुत अच्छा था सर। वो क्या वो सारा वक्त तुम्हारे साथ था? और क्या उसकी मौजूदगी में तुमने अपना वॉलेट या कार की चाबी निकाली?
उमर ने उसकी बात काटी थी और उस्मान की थोड़ी सीने से आ लगी थी।
वो सर, दरअसल मेरा वॉलेट वो नीचे गिर गया था, उस लड़के ने मुझे उठा कर दिया था और उसके बाद वो कहीं चला गया था, लेकिन सर दस मिनट बाद वो फिर वापस आ गया था।
उस्मान तेज़ तेज़ बोल रहा था।
वॉलेट गिरा था ना, गाड़ी की चाबी तो नहीं? वॉलेट से क्या मिलना था उसको? खैर कुछ और याद आए तो बताना मुझे।
उमर जाने को मुड़ा था जब पीछे से उस्मान की शर्मिंदा सी आवाज़ आई।
सर वो असल में दरअसल बात यह है कि
वो रुक रुक कर बोल रहा था।
जब मैं मार्केट के अंदर गया था तब मैंने चाबी पेंट की सामने वाली जेब में रखी थी, लेकिन जब मैं वहाँ से निकला तब चाबी मेरी शर्ट के सीने वाली जेब में थी। I am sorry sir.
Umar current खाकर मुड़ा था।
लानत हो तुम पे उस्मान, लानत। वो तुम्हें बेवकूफ़ बना कर गया है। तुम क्या सारी ज़िंदगी झक मारते रहे हो? तुम्हें किसी चीज़ का पता है भी या नहीं? वो लड़का तुम्हारी चाबी ले उड़ा और तुम्हें पता भी नहीं चला। डूब मरो तुम उस्मान, डूब मरो।
वो उसके सर पे खड़ा धाड़ रहा था।
मैं माजरत ख्वाह हूँ सर, मुझे अंदाज़ा नहीं था।
वो वाकई शर्मिंदा था। उमर ने अपनी कनपटी सहलाई थी और उस्मान की जानिब मुड़ा था।
मैं इस मामले को सुबह देखूंगा। सुबह तक वो बातें भी याद करो जो तुम्हारे फरिश्तों को भी नहीं पता होंगी, वरना यहाँ से दफ़ा हो जाना। तुम्हारी वजह से इतनी बड़ी मुसीबत मेरे गले पड़ गई।
वो खुद से बड़बड़ाता हुआ बाहर निकल गया था। पीछे उस्मान शर्मिंदा सा खड़ा रह गया। थाने का माहौल उस वक्त बेजार सा था। नाइट ड्यूटी करते police अफसरान के चेहरे थके हुए से थे। कुछ तो बाकायदा ऊँघ रहे थे, कुछ ताश के पत्तों पे गुजारा कर रहे थे। एएसआई नज़ीर खौफज़दा सा एक फेमिनिस्ट की एफआईआर लिख रहा था। उसका मुद्दा था कि रात के बारह बजे बस में सफ़र करते हुए उसको एक लड़के ने बुरी नज़र से देखा है और छूने की कोशिश की है। काफ़ी देर कई मगज़मारी के बाद बिलाखिर नज़ीर एफआईआर काटने को तैयार हो गया था। एक नामालूम अफराद पे, एक ऐसे आदमी पे जिसकी शक्ल मुद्दई को खुद भी याद नहीं थी। नज़ीर का दिल तो बस यही कहने को चाहा था कि बीबी अगर इतना ही तंग कर रहा था तो बस में शोर मचाना था, यहाँ आकर हमारा वक्त क्यों बर्बाद कर रही हो। लेकिन उसकी ज़ुबान सिली हुई थी, इसलिए नहीं क्योंकि वो औरत थी, इसलिए क्योंकि उसके हाथ में मोबाइल था। दस मिनट बाद वो औरत स्नैप बनाकर और एक दो इंस्टा स्टोरीज़ लगाने के बाद मसरूर सी चली गई थी। उसके जाते ही एक दराज कद स्याह आँखों वाला नौजवान अंदर आया था। वो ऐसे आ रहा था जैसे ही उसका घर हो। वो अब कुछ देर कबल वाले हुलिये में नहीं था। अब उसने नीली चेक शर्ट के साथ नीली ही जीन्स पहन रखी थी। शर्ट के बटन खुले थे, अंदर से सफ़ेद गोल गले वाली शर्ट नज़र आती थी। पैरों में स्लीपर्स थे और एक दो जगह छाले भी थे। शायद उसने इसी वजह से स्लीपर्स पहन रखे थे, वरना वो अपने जूतों के मामले में बहुत हसास था। उसके आते ही तमाम सिपाही और अफसरान खड़े हो गए थे। ऊँघने वालों को चुटकी मार के उठाया गया था। ज़रा सी देर में उस छोटे से थाने में हलचल सी मच गई थी। कोई उसके लिए कुर्सी ला रहा था तो कोई टेबल साफ कर रहा था, कोई भाग कर चाय लेने गया तो कोई उससे इस वक्त ज़हमत उठाने की वजह पूछ रहा था। वो एएसआई नज़ीर की कुर्सी पर बैठ गया था। वो ज़रा जल्दी में लगता था। नज़ीर सामने खड़ा था, बाअदब घबराया सा।
सर, आप हुक्म करते बंदा हाजिर हो जाता, आपने क्यों ज़हमत की है?
वो उमर के सामने खड़ा चापलूसी की तमाम हदों को क्रॉस कर रहा था। उमर ने एक नापसंदीदा नज़र उस पर डाली थी।
मेरे साथ बात करते वक्त इस तरह खड़े मत रहा करो। कुर्सी लाओ और मेरे सामने बैठो। यहाँ जितनी इज्जत मेरी है उतनी ही तुम्हारी भी है। आइंदा मैं तुम्हें इस तरह खड़ा ना देखूं।
वो उंगली उठाकर तनबीह अंदाज में कह रहा था। नज़ीर जज्बत सा हो गया था। पास पड़ी कुर्सी खींची और बैठ गया। अब वो पूरी तरह उमर की तरफ मुतवज्जह था।
कल रात जिस गूंगे को उठा कर लाए थे वो कहाँ है?
उमर उसको देखते हुए पूछ रहा था। उसकी आवाज़ में एक रोब था, दबदबा सा था।
साईं, कल से तो दस गूंगों को ज़ुबान दी है, आप किस वाले की बात करते हो?
नज़ीर की जगह एक अधेड़ उम्र कांस्टेबल बोला था। उमर ने संजीदगी से उसको देखा था।
मैं जज साहब के केस वाले गूंगे की बात कर रहा हूँ और तुम, तुम्हें मैं आधा घंटा देता हूँ, उसकी आवाज़ निकलनी चाहिए। अगर आवाज़ नहीं निकलती तो लिख कर दे, लिख कर नहीं देता तो अपने पैरों पर चलकर उस आदमी घर लेकर जाए जिसने उसको कल हायर किया था।
और अगर तुमसे ये तीनों काम नहीं हुए तो खुद को डिसमिस समझो। और अगर वो आदमी ये तीनों काम नहीं करता तो हाथ, पैर और ज़ुबान तीनों काट कर फेंक दो। आई समझ?
वो उसी उधेड़ उम्र कांस्टेबल को देखता वार्निंग के अंदाज में कह रहा था।
हो जाएगा साईं, आप फिक्र ना करें।
वो मुस्कुराते हुए बोला था। आज बीवी का सारा गुस्सा उसी पर उतरेगा। वो सोच कर ही खुश हो गया था। अब उसका रुख नज़ीर की तरफ था।
और तुम नज़ीर, तुम मेरे साथ जा रहे हो, जानते हो क्यों? जी सर जानता हूँ, आपको मालूमात चाहिए होंगी। मैं इस इलाके के चप्पे चप्पे से वाकिफ़ हूँ। मैं अगर किसी की कुतिया बच्चे जने या किसी का पिल्ला भी मर जाए, पहली खबर मुझे ही आती है। मैं इस वक्त तुम्हारे कारनामे सुनने के लिए नहीं बैठा हूँ नज़ीर। कल जिस अस्पताल में जज साहब दाखिल थे उसकी तफसीलात चाहिए मुझे।
वो कोफत ज़दा सा था।
जी सर, जैसा आप कहें, आधे घंटे तक हो जाएगा।
वो दावेदारी से बोला था। उमर उठ खड़ा हुआ था, बाकी सब उसके साथ उठे थे।
एक और बात, कल सुबह तक मैं मुअत्तल हो जाऊंगा। मुझे ये सारा काम आज की रात करना है। तुम सब जागोगे, आज की रात कोई नहीं सोएगा।
कोई चौंका नहीं था। इतना अंदाज़ा तो उन सबको था कि मीडिया के सामने हाले के इतने बड़े इल्ज़ाम के बाद ये सब तो होना ही था।
ओरंगी थाने के शबीर को कॉल करो, उससे कहो मैं कुछ नंबर्स भेज रहा हूँ, उनकी डिटेल्स चाहिए मुझे।
वो अपने साथ साथ चलते नज़ीर से कह रहा था।
और फुरकान से कहो फ़हीम मिर्ज़ा की एक महीने की रिपोर्ट मुझे दे। वो किससे मिला, कहाँ गया, कितनी देर गया, क्यों गया और वहाँ क्या खाया क्या पिया, मुझे सब चाहिए नज़ीर।
नज़ीर एक छोटी सी नोट पैड पे सब नोट करता जा रहा था। नज़ीर उमर का सबसे ख़ास आदमी था। उसे शहर के चप्पे चप्पे से वाकफियत थी। शहर के सारे इश्तिहारी और फ़रार मुलजिम उसकी जेब में थे। वो उमर का वफ़ादार था। उसने ये बात कई दफ़ा साबित भी की थी। वो दोनों अब गाड़ी में बैठ चुके थे। नज़ीर के मना करने के बावजूद ड्राइविंग सीट उमर ने खुद संभाली थी। अब वो सामने सड़क पे देखते हुए कहे जा रहा था।
एस एच ओ को कॉल करो, उससे कहो अपने बंदे उस सैलून भेजे जहां जज साहब की बेटी तैयार होने गई थी, और मुझे वहाँ की वो फुटेज चाहिए जो उन्होंने डिलीट कर दी है। ओके सर, हो जाएगा। वैसे हम जा कहाँ रहे हैं सर? जिसने मेरी नींद हराम की है उसे सुकून से कैसे सोने दे सकता हूँ? हम उसकी नींद हराम करने जा रहे हैं।
उसका लहजा अब भी बेलचक था।
सर एक बात पूछूं?
थोड़ी देर बाद नज़ीर की आवाज़ गूंजी थी। उमर ने जवाब नहीं दिया। वो जानता था नज़ीर मना करने पे भी पूछेगा ज़रूर।
आपने बीबी को वाकई अगवा किया था क्या? जज साहब से तो आपकी अच्छी खासी सलाम दुआ थी, फिर भला ऐसा क्यों किया आपने?
उसके लहजे में तजस्सुस था।
मेरे बाप का नाम क्या है नज़ीर?
वो उसकी बात का जवाब दिए बगैर बोला था।
सर वहाज अली खान।
वो कुछ हैरत से बोला था। उमर ने आप रोज चुकाई थी।
अच्छा, मुझे लगा तुम नज़ीर, तुम मेरे बाप हो, इसीलिए मुझसे ऐसे सवाल कर रहे हो। आइंदा मेरे बाप बनने की कोशिश मत करना। जितना बताना है उतना ही बताऊंगा, तुम मुझसे बातें नहीं निकलवा सकते।
नज़ीर गड़बड़ा सा गया था। खुद पे दो भेज कर मोबाइल की तरफ मुतवज्जा हो गया था। इतने में वो लोग शहर के एक पोश इलाके में दाखिल हो चुके थे। पाँच मिनट मज़ीद ड्राइव के बाद वो उम्तुल विला के बाहर खड़े थे। उमर ने गाड़ी उस विला के बिल्कुल सामने खड़ी कर दी थी। गाड़ी को गेट के बिल्कुल सामने खड़े देख चौकीदार भागता हुआ आया था।
सर, किससे मिलना है आपको? मिलना तो तुम्हारे हिसाब से है, लेकिन अगर वो घर पे नहीं है तो मालकिन से मिलने में भी कोई कबाहत नहीं है।
नज़ीर दांत नकोस सा कह रहा था। उमर ने तनबी नज़रों से उसको देखा था।
किसी औरत के बारे में ऐसे बात नहीं करते।
नज़ीर खामोश हो गया था।
सिकंदर शाह को भेजो, बोलो उमर हयात आया है।
उमर अब चौकीदार को देखते हुए बोला था।
सर, वो दो दिन से घर पे नहीं है, कहीं बाहर गए हुए हैं। जब आएंगे आपका पैगाम पहुंचा दूंगा, आप फिक्र मत करें।
वो रटे रटाए सबक की तरह दोहरा रहा था। उमर बगैर कुछ कहे गाड़ी तक वापस गया था। विंडो से हाथ अंदर करके गाड़ी के हॉर्न पे हाथ रख दिया था। अब वो ज़ोर ज़ोर से बगैर रुके हॉर्न बजाया जा रहा था। ड्राइवर हॉर्न को बंद करने के लिए उसकी मिन्नत कर रहा था। करीब एक दो घरों से खिड़की से झांक कर उसको मलामत भी की गई थी, लेकिन उसने तो गोया कान लपेट लिए थे। वो रुके बगैर हॉर्न बजाए गया बजाए गया। तकरीबन पाँच मिनट बाद दरवाजे के खुलने की आवाज़ आई थी। उमर की आंखों में तपिश सी भर गई थी। गेट से निकलने वाला आदमी कोई साठ के हिस्से को अबूर करने के करीब था। उसने नीला सिल्क का नाइट गाउन पहन रखा था और आंखों में गुस्सा लिए वो बाहर आया था।
क्या क्या बकवास है ये? शर्म नहीं आती घटिया लोगों, किसी की नींद बर्बाद करते हो।
वो आते साथ ही धाड़े थे, लेकिन उमर को सामने देखकर जैसे खून खुश्क हो गया हो। उसे वापस जाना चाहा, लेकिन बेसुध।
एएसपी सर, आप यहाँ सब खैरियत तो है?
वो करीब आकर पूछ रहा था।
नज़ीर, डालो इसको गाड़ी में।
उमर उसकी बात का जवाब दिए बगैर बोला था और फिर सिकंदर शाह के लाग झपटने और चीखने पुकारने का असर लिए बगैर नज़ीर उसको गाड़ी की पिछली सीट पर बिठा चुका था। वो अभी और शोर करते जब नज़ीर उनके कान के पास रुका था।
चुपचाप बैठ जाओ शाह साहब, वरना मेरे पास आपकी रंगीन रातों के सबूत मौजूद हैं और आपकी बीवी और बेटी का नंबर भी। नसरीन को तो जानते होंगे आप, वही जिसको डिफेंस में कोठी दे रखी है।
नज़ीर उनके कानों में जहर उंडेल कर दूर हटा था। सिकंदर साहब का चेहरा लट्ठे की मानिंद सफ़ेद हो गया था। उन्होंने बेख्तियार थूक निगला था।
क्या चाहते क्या हैं आप?
उनकी सारी हवा निकल गई थी और वो जल्द अज जल्द इस सूरत हाल से छुटकारा चाहते थे।
जिस अस्पताल के आप मालिक हैं उसकी सीसीटीवी फुटेज और मेरी एक चीज़ रह गई है आपके अस्पताल में, वो भी चाहिए।
उमर सुकून से बोला था।
इतनी सी बात के लिए आप लोगों ने इतनी बेअदबी की है मेरे साथ।
मैं एक इज़्ज़तदार आदमी हूँ। एएसपी साहब, मैं अभी डीआईजी साहब को कॉल करूँगा। अजीब गुंडागर्दी है, अंधेर नगरी मचा रखी है आपने।
वो गुस्से से सुर्ख चेहरा लिए गुर्रा रहे थे। उमर ने ड्राइविंग करते हुए एक नंबर मिलाया था और मोबाइल पीछे नज़ीर को थमाया था। पहले ही बेल पे कॉल रिसीव हो गई थी।
हाँ बोल भाई।
किसी की नींद में डूबी आवाज़ गाड़ी में गूंजी थी।
डीआईजी सर, मैं उमर हयात बात कर रहा हूँ।
उमर ने बैठे हुए आँख लगाई थी। सिकंदर शाह ने मोबाइल नज़ीर के हाथ से उचक लिया था।
डीआईजी सर, ये आपके एएसपी मुझे डरा धमका कर मेरे घर से उठा लाए हैं और ये चाहते हैं कि मैं अपने अस्पताल की सीसीटीवी फुटेज इनके हवाले करूँ। ना इनके पास कोई इजाज़तनामा है और ना
वो कुछ और भी कह रहे थे जब उनकी बात काटी गई थी।
ए, ज़्यादा बोलो मत, फुटेज दे दोगे तो मर नहीं जाओगे तुम। और मैं जानता हूँ सब कुछ डरा धमका कर लाए होंगे ये लोग। उमर को जो कुछ चाहिए दे दो, वरना बहुत बुरा होगा। और अब रख फ़ोन, नींद हराम कर दी मेरी।
वो झुंझलाए थे।
उमर यार क्या है, अब ये बरसाती मेंढकों से भी मैं बात करूँ?
वो उमर से कह रहे थे। उमर ने बात ख़त्म करके कॉल काट दी थी। सिकंदर साहब का सारा रंग नुचड़ गया था। कितना भत्ता देता था मैं इस डीआईजी को, वो बस सोच ही सके।
जी तो शाह साहब, और किससे बात करनी है? अगर कहें तो आईजी से बात करवाऊँ दूँ, उनसे भी अच्छी खासी बातचीत है मेरी। अरे आपके रंग को क्या हुआ? दुख हुआ? देखिए police वाले की ना दोस्ती अच्छी ना दुश्मनी, वो आपका हर बात में साथ देंगे, लेकिन जब अपने वर्दी वाले भाई की आएगी ना, तब वो अपने घर वालों के भी नहीं होते।
उमर फ़ख्रिया सा कह रहा था।
अब आप बताएं, खामोशी से हमारा काम करेंगे या और चिक चिक करनी है? देखें, आपके अस्पताल जाते हम फजूल बहस करनी पड़ती एक एक से। अब आप चलेंगे तो कितनी इज्जत और एहतराम से होगा हमारा काम। आपको नेकी का मौका मिलेगा और हमारा वक्त बचेगा, कितना अच्छा होगा ना।
वो आम से अंदाज में कह रहा था। नज़ीर अपने मोबाइल पे सारी डिटेल्स जमा कर रहा था।
हो जाएगा आपका काम, अस्पताल चलें।
अब के उनका अंदाज सपाट था। तकरीबन आधा घंटे बाद वो तीनों लोग अस्पताल के सिक्योरिटी रूम में बैठे सुबह निकाह के बाद वाली फुटेज देख रहे थे, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं था। डेढ़ घंटे की फुटेज गायब थी। जिस वक्त हाले और उमर उस सड़क पे थे वो फुटेज गायब थी।
शाह साहब, डेढ़ घंटे की फुटेज कहाँ है?
उमर उनकी तरफ देखता संजीदगी से पूछ रहा था।
देखिए उमर साहब, मैं आपको सच बताता हूँ, जिस तरह आप ज़ोर ज़बरदस्ती हमें यहाँ ले आए हैं, उसी तरह आज दोपहर भी किसी ने बिल्कुल इसी तरह डेढ़ घंटे की फुटेज मेरे सिक्योरिटी चीफ से डिलीट करवा दी और उसे आज शाम की फ़्लाइट से दुबई भिजवा दिया। आप अब चाहे मुझे मार दें या मेरे अस्पताल को आग लगा दें, जो सच है सो है। इस सिस्टम में सर्वाइव करने के लिए हम सबको काफ़ी दफ़ा ऐसे काम करने पड़ते हैं। मुझे पता था आप चुप नहीं बैठेंगे, इसीलिए मैं आपसे छुपता फिर रहा था।
सिकंदर शाह नरमी से कह रहे थे।
आपका सिक्योरिटी चीफ फुटेज डिलीट कर देता है, आपका डॉक्टर मेरी इजाज़त के बगैर हमारे मरीज़ के कमरे में किसी को जाने दे देता है।
आपके अस्पताल से हमारी चीज़ें मिसिंग होती हैं और फिर आप कहते हैं कि हम police वाले गुंडे हैं। ये तो खुल्लम खुला तज़ाद है शाह साहब।
उमर उनको देखता चुभते लहजे में कह रहा था।
आपकी चीज़ मिसिंग नहीं है उमर साहब, मैंने आपकी चीज़ संभाल रखी है। मेरा और आपका कोई ज़ाती अनाद नहीं था। मुझसे जितना हो सकेगा मैं आपको उतनी फेवर दूंगा। मैं एक ज़िम्मेदार शहरी हूँ, आपको मुझसे शिकायत नहीं होगी।
साथ ही एक लड़के को इशारा किया था।
जज साहब बहुत अच्छे आदमी थे, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। क्या ये है आपकी मिसिंग चीज़? गो के ये इलीगल है लेकिन खैर।
वो लड़के के हाथ से एक छोटी सी डिबिया लेकर उसको खोलते हुए कह रहे थे। अब उनके हाथ में एक नन्हा सा कैमरा था। उमर बेतासुर चेहरे के साथ उनको देखता रहा। उसकी नज़रें अब भी मुतलाशी थीं, अब भी उसकी खोज मुकम्मल ना हुई हो। उमर उठ खड़ा हुआ था, उसके हाथ से कैमरा ले लिया। नज़ीर भी उमर के साथ खड़ा हुआ था।
शाह साहब, मैंने बहुत कोशिश की कि मैं आपका ख़ानदान बचा सकूं, जिस तरह मैं अपना नहीं बचा सका, लेकिन आप आप बिकाऊ निकले। अब आप मुझसे शिकायत मत कीजिएगा। मैं आपके पास आया, आपसे इज़्ज़त से बात की, नरमी से अपनी चीज़ें मांगी, लेकिन आपने नहीं दी। अब आप खुद आएंगे और मुझे मेरी चीज़ें वापस करेंगे। मैं आप पे हालात इतने तंग कर दूंगा कि आपको आना पड़ेगा शाह साहब।
वो कहकर रुका नहीं था, लंबे लंबे डाक भरता वहाँ से निकल गया था। पीछे सिकंदर शाह ने बेख्तियार अपना माथा मसला था।
लानत हो तुम लोगों पे, किस पागल आदमी के साथ फंसा दिया है मुझे। अब ना ये खुद चैन से बैठेगा ना मुझे बैठने देगा।
वो सख्त परेशान थे। ज़रा दूर अस्पताल के पार्किंग एरिया में झांको तो उमर हयात अपनी गाड़ी में बैठता दिखाई दे रहा था। इस बार ड्राइविंग सीट पे नज़ीर था, साथ नज़ीर को हिदायत दे रहा था।
उस सिक्योरिटी चीफ का क्या नाम है उसका? अब्दुल। हाँ, उसकी फैमिली का पता लगाओ नज़ीर, और शाह साहब की सारी वीडियोस उनकी बेटी और बीवी को भेज दो। कल तक किसी सोशल मीडिया अकाउंट पे भी पोस्ट कर दो। मेरा ख़ानदान नहीं बचेगा तो मैं किसी और का भी नहीं रहने दूंगा। सर, बीवी को भेजने का क्या फ़ायदा, क्यों ना उसकी महबूबा को भेज दें।
नज़ीर चमकती आंखों के साथ कह रहा था। उमर ने एक नज़र उसको देखा था और फिर मोबाइल पे नज़रें जमाए बोलना शुरू किया था।
बाहर वाली खुद बेवफा होती है, इसे बेवफाई माफ़ कर देती है, लेकिन घर वाली वो चाहे खुद धोखेबाज हो, लेकिन उसको अपना मर्द वफादार चाहिए होता है। वीडियो भेजो और फिर देखो किस तरह टूटते हैं ख़ानदान। है अपडेट्स दो मुझे।
वो अब भी मोबाइल को देख रहा था, उसमें किसी तरह इस नन्हे कैमरे का सिस्टम ऑन कर रहा था।
सर, फ़हीम मिर्ज़ा एक महीने से सवाए शम्स सुल्तान के और किसी सुल्तान से नहीं मिला, और फरवा सुल्तान का कॉल रिकॉर्ड चेक करवाया है मैंने, लेकिन कोई फ़हीम मिर्ज़ा या किसी ऐसे आदमी से उनकी बात नहीं हुई जिसकी बिना पर उन पर शक किया जाए। सैलून वालों ने सारी फुटेज भेज दी है, आपको ईमेल कर दी है मैंने। और वो अब्दुल, उसका अभी कुछ करता हूँ। कोई दुबई नहीं गया होगा, वो यहीं लालू खेत में अपने कोई रिश्तेदारों के घर छुपा बैठा होगा। सुबह तक उसको भी देख लूँगा मैं। सर, और कुछ चाहिए तो बताएं।
वो सारी तफसील बताकर अब ताबेदारी से पूछ रहा था।
तुम्हें क्या लगता है ये सारी इन्फॉर्मेशन सच्ची है? सौ फ़ीसद झूठ है सर, बिक गए हैं सारे, या फिर सही जगह चेक नहीं कर रहे। आप मुझे दो दिन का वक्त दें, मैं सब चीज़ें मालूम कर लूँगा। अगर आप कहते हैं कि फ़हीम मिर्ज़ा फरवा सुल्तान से मिला है, कब, कहाँ, कैसे, मुझे नहीं पता, लेकिन वो मिला है। सैलून वालों ने इतने आराम से फुटेज कैसे दे दी? और अब्दुल, उसे आज ही की रात को मिलना होगा। उसे ढूंढ निकालूंगा मैं, मुझ पर एतबार करें।
वो यकीन दहानी करवा रहा था।
मुझे तुमसे यही उम्मीद है।
वो मोबाइल को देखते हुए बोला था। उमर ने अब सिस्टम को मोबाइल पे ऑन कर लिया था।
गाड़ी को कब्रिस्तान की तरफ मोड़ो।
उससे मोबाइल से नसें हटाई ली थी।
सर, इस वक्त? नज़ीर, तुम क्यों आज अपनी मौत मेरे हाथों लिखवाना चाहते हो? तुम्हें कितनी दफ़ा कहा है कम बोला करो। सॉरी सर, अब ऐसा नहीं होगा।
वो शर्मिंदगी से बोला था और फिर वाकई कब्रिस्तान पहुंचने तक वो कुछ नहीं बोला था। वहाँ पहुंचकर उमर अंदर चला गया था, जबकि नज़ीर को बाहर ही खड़ा कर दिया था। थोड़ी देर बाद वो एक ताज़ा गीली मिट्टी वाली कब्र के करीब बैठा था। उस कब्र पे अब तक चढ़ाए के फूल ताज़ा थे। उमर आंखों में कर्ब लिए उस कब्र पे हाथ फेरता रहा, फेरता रहा। उसकी आंखों में हल्की नमी थी।
मामू।
बड़ी देर बाद उससे कब्र में सोए आदमी को मुखातिब किया था।
आई मिस यू यार। आप होते थे तो पता ही नहीं चलता था मुश्किल क्या है, मुसीबत क्या है। उमर को आपका बड़ा सहारा होता था, लेकिन अब अब सब चीज़ें मेरे हाथ से निकलने लगी हैं। हसन और हाले मुझसे नफ़रत करते हैं, सबूत नहीं मिल रहे, और आप से किया वादा मैं निभा नहीं पा रहा हूँ। मैं हाले को कैसे रोकूँ? उनका गम बहुत बड़ा है। आपको मुझे छोड़ना नहीं चाहिए था। मैं अकेला हो गया हूँ। हाले और हसन का तो बस बाप मरा है, शम्स सुल्तान का भाई, यूसुफ सुल्तान का बेटा। लेकिन उमर हयात, उमर हयात का तो बाप, भाई, दोस्त, ख़ानदान सब मर गए हैं। आपका जाना मेरे लिए मेरे लिए सबसे बड़ा दुख है। लेकिन मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं किसी एक को भी नहीं बख्शूँगा, किसी एक को भी नहीं। हर बार उमर से ही क्यों उसका ख़ानदान छीना जाए? हर बार फरवा क्यों कामयाब हो? उसने मुझे मेरे ख़ानदान से दूर किया, मेरी माँ को अपनी औलाद से दूर किया, और आज आज तो उसने मेरा सब कुछ ख़त्म कर दिया। यह आपकी कब्र नहीं है, ये उमर हयात के जज्बात की कब्र है, उसके अंदर के इंसान की कब्र है। उन लोगों ने पता है मुझे आपके जनाजे से भी दूर रखा है। आपका वारिस मैं भी था। काश मैंने आपकी बात मानी होती और अपना हक लिया होता।
अब उसकी आंखें बंद थीं। वो उस मंज़र को भुलाकर दस साल पीछे चला गया था।
ये रात जालिम और सफ़ाक थी। उस रात उमर ने नफीसा हयात को छोड़ा था। वो अपना सफरी बैग कंधे से लगाए रात के उस पहर सड़क के किनारे बैठा था। उसकी आंखें पथराई हुई थीं और चेहरे के तासुरात सख्त थे। वो अजनबी नज़रों से बार बार सड़क के चारों अतराफ़ में नज़र दौड़ाता और फिर सर को हाथों में गिरा देता। उसको नींद आ रही थी। वो नींद और भूख का बहुत कच्चा था। इस वक्त भी उसकी आंखें बंद होती जा रही थीं जब उसके बिल्कुल पास एक बड़ी सी गाड़ी आकर रुकी। उमर फ़ौरन अलर्ट हो गया था और नींद भगाकर उठ खड़ा हुआ था। गाड़ी की पिछली सीट से एक मेहरबान चेहरे वाला आदमी बाहर आया था। उमर चुभती आंखों से उसको देखे गया। वो आदमी अब उमर के करीब आकर रुक गया था।
क्या हुआ बरखुरदार, रात के इस पहर घर से बाहर इस सड़क पे बैठे हो? निकाले गए हो या भाग आए हो?
वो संजीदगी और नरमी से पूछ रहे थे। उनकी आंखें उमर की आंखों से मिलती थीं, संजीदा और गहरी स्याह आंखें।
ना निकाला गया हूँ ना भागा हूँ, मैं घर छोड़ कर आया हूँ।
वो छोर पे जोर देते हुए बोला था।
अच्छा, मतलब बागी हो, फिर तो तुम्हें चाहिए कि मेरे साथ चलो, मेरे पास तुम्हारे लिए एक बेहतरीन जगह है। और आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैं उस आदमी के साथ चला जाऊंगा जिससे मिले अभी मुझे पाँच मिनट भी नहीं हुए?
उसका लहजा मशकूक था।
ठीक है फिर तुम बताओ तुम्हारे माँ बाप कहाँ हैं, मैं तुम्हें ले चलता हूँ, सुलह सफाई करा दूँगा। इस तरह रातों को घर से बाहर नहीं रहते।
वो अपनायत से बोले थे।
मेरे माँ बाप नहीं हैं।
वो उनकी तरफ देखे बगैर बोला था।
क्या यतीम हो? हाँ, शायद ऐसा ही है।
वो अटका था।
शायद क्यों, क्या तुम्हें पता नहीं है?
गुफ्तगू अब दिलचस्प होती जा रही थी।
मैं यहाँ अपनी पहचान ढूंढने आया हूँ और शायद अपने ख़ानदान को भी। मुझे नहीं पता मैं यहाँ क्यों आया हूँ।
वो झुंझला सा गया था।
आज के बाद तुम्हें सब पता होगा। मेरे साथ चलो, मेरे पास तुम्हें देने के लिए छत भी है और तुम्हारी पहचान ढूंढने के लिए ताल्लुकात भी। यकीन करो सेफ रहोगे। कराची का सबसे बड़ा आदमी हूँ मैं।
आखिर में उनका लहजा ज़रा सा शोख हुआ था।
मैं आप पे एतमाद नहीं करता, इसलिए मैं आपके साथ नहीं जाऊँगा। मैं अपने दम पे अपना ख़ानदान ढूंढ लूँगा।
उसका लहजा दो टोक था।
ये कराची है बेटा, लोगों का समंदर रहता है यहाँ। एक दूसरे को कुचल कर धकेल कर आगे बढ़ने की रेस है यहाँ। अगर चाहते हो कि ना धकेले जाओ और ना कुचले जाओ तो मेरे साथ चलो। और किसने कहा तुम्हारी कोई मदद करेगा? मैं तो हरगिज़ नहीं।
उन्होंने अपने दोनों हाथ उठा लिए थे।
मैं तुम्हें फेवर दूंगा और बदले में फेवर लूँगा। अब अगर चलना है तो चलो, वरना यहाँ बैठे रह जाओगे। हर कोई मेराज सुल्तान जितना नेक दिल नहीं होता जो तुम्हारे लिए गाड़ी से उतर आए।
उमर चंद लम्हे खामोशी से उनको देखता रहा।
और कहाँ लेकर जाएंगे आप मुझे? तुमने खुद ही कहा तुम यतीम हो, तो फिर यतीम खाने के अलावा कहाँ लेकर जा सकता हूँ? क्यों ले जाएंगे मुझे? मैं अठारह साल का हूँ, यतीम नहीं हूँ, बालिग हूँ, कमा सकता हूँ, खा सकता हूँ। आपके खैरात क्यों लूँ?
वो तेवरी चढ़ाए बोला था।
मैं तुम्हें खैरात दे भी नहीं रहा। जिस तरह यहाँ बैठे खाली सड़क पे पहरे दे रहे हो, उसी तरह मेरे ऑर्फनेज के गेट पे दे दिया करना और कमाई हुई रोटी खाना।
उमर हयात ने मशकूक नज़रों से देखता रहा और फिर कंधे ढीले छोड़ दिए।
अगर आपने मुझे डॉज देने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा। और आपने मुझसे वादा किया है आप मुझे फेवर देंगे, अगर नहीं दी तो मैं आपके ख़िलाफ़ कोर्ट जाऊंगा। आप मुझे जानते नहीं।
वो उनको वार्न करता बोल रहा था। उन्होंने वादा नहीं किया था। वो अल्फाज को अपनी मर्ज़ी के मतलब दे रहा था। मेराज ने तंज़िया नज़रों से उसको देखा था। ब्लैकमेलर की औलाद ना हो तो।
ओके सो मिस्टर अब चलें, मेरी बेटी अंदर सो रही है।
वो मसीहत जो अंदाज से बोले थे। उमर बगैर जवाब दिए उनके साथ चलने लगा था। गाड़ी के अंदर बैठते ही मेराज सुल्तान ने एक मैसेज टाइप किया था और उसको जूनियर के नंबर पे भेज दिया था।
उमर मुझे मिल गया है, वो मेरे साथ है, फ़िक्र मत करो तुम।
उन्होंने मैसेज करके मोबाइल रख दिया था। थोड़ी देर बाद गाड़ी हेवन की तरफ रवाना हुई थी। पिछली सीट पे बीच में मेराज सुल्तान बैठे थे। उनकी दाईं तरफ बारह साला हाले सो रही थी, जिसको उन्होंने अपने सीने से लगाया हुआ था। दूसरी तरफ उमर हयात बैठा था, आंखों में भरी नींद, चेहरे पे बेजारी लिए। अलबत्ता उसने दोबारा नज़र उठाकर बारह साला हाले को देखा था, लेकिन बस रक्षी नज़र से। उसकी नींद कितनी बेफिक्र थी।
सर, सर, उमर सर।
नज़ीर के कंधे हिलाने पे वो होश में आया था। मंजर बुलबुले की तरह तखलील हुआ था। वो मेहरबान चेहरा अब उसके साथ नहीं था। वो यही हकीकत थी, बेहद तल्ख हकीकत।
आ, हाँ बोलो।
वो नज़ीर को देखकर बोला था।
सर सुबह होने वाली है, अब चलना चाहिए, अभी बहुत काम रहते हैं।
उमर ने आखिरी नज़र उस कब्र को देखा था और उठ खड़ा हुआ था।
मैं बहुत जल्द दोबारा आऊँगा, जब मैं सब कुछ फिक्स कर लूँगा। ओके।
वो जैसे उनको तसल्ली दे रहा था। सुबह की भूख फूटने वाली थी, उसको घर जाना था। अभी वाकई बहुत काम बाकी थे।